हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से राम राम सारा ने। तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल parivlog में। वैसे बहुत ज़्यादा हो गया यार, बहुत ज़्यादा मैसी हो गया है। भागीरथी बिष्ट, भागीरथी बिष्ट, जहाँ भी देखो यूट्यूब खोलो सिर्फ भागीरथी बिष्ट यही चलता रहता है ना। और उनके, उनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता ना उनके कान पे जू रेंगती है, चाहे उन्हें कोई कुछ भी कह लो, ठीक है, क्योंकि बेशर्म आदमी का कुछ नहीं होता है। जो कुछ होता है वो भी शर्मदार और या इज्जत वाले आदमी की होता है, और जिसके शर्म नहीं है, इज्जत नहीं है, उसको कुछ नहीं होता है। तो बिष्ट, मैं ये वीडियो तेरे ऊपर बना रही हूँ, लास्ट बार बना रही हूँ, और एक बार और बोल रही हूँ कि मैं आगे से मुझे मौका मत देना कि मैं तेरे ऊपर वीडियो बनाऊँ। ये वीडियो भी सिर्फ तेरी बकवास के ऊपर ही बना रही हूँ। अगर तू ये बकवास ना करता तो शायद तेरे ऊपर कोई वीडियो बनाती भी ना, क्योंकि तू इस लायक है ही नहीं कि तेरे ऊपर कोई वीडियो बनाई जाए। सिर्फ ये वीडियो बननी है सिर्फ तेरे कमेंट के से, जो तूने कमेंट किया ना मेरी वीडियो पे। और आगे से लास्ट बार बोल रही हूँ, मेरी वीडियो पे कमेंट करने से या मेरे ऊपर कुछ भी वीडियो बनाने से पहले हज़ार बार सोच लेना, मुझे मौका मत देना कि मैं तेरे ऊपर कोई वीडियो बनाऊँ या तेरे ऊपर कुछ कमेंट करूँ। ये वीडियो बना, वो तूने अपनी जो तेरी इज्जत है वो तूने देख ली होगी, तेरे चैनल पर ही तेरे कमेंट सेक्शन में ही कितना लोग तुझे बोलते हैं। वैसे तो ये क्या बोलते हैं, तेरे लोग बीड़ी पागल है ना, ये बोलते हैं ना तेरे गांव के लोग तुझे बीड़ी पागल। तेरी पूरी हिस्ट्री मैं निकलवा चुकी हूँ ए टू जेड कि तू क्या है क्या नहीं है, क्या करता था क्या नहीं करता था, सब कुछ। अब आती हूँ तेरे मेन टॉपिक पे, जहाँ से तू स्टार्ट करता है। क्या बोलता है कि तू कि तुझे जब पता चलेगा जब तेरा पति मरेगा तू विधवा होगी। भागवती का वो भगवत क्या नाम भी गलत लिया जा रहा है उसका, तो अब भागीरथी का दर्द क्या होता है तो सुन में कान खोल के। क्या तू सबके पति मरवाता ही फिरता है? तूने एक मरवा दिया उससे शांति नहीं मिल रही क्या तुझे? सबके पति मरवाता फिरेगा क्या? और क्या दर्द, क्या दर्द होता है? भाग जो भागीरथी है वो एक पहली औरत है क्या जो विधवा हुई है? वो तो फिर भी उस उम्र में विधवा हुई है, अट्ठारह साल शादी के जीने के बाद, जब उसकी बेटी अट्ठारह सत्रह साल की होगी जब विधवा हुई है। हमने तो ऐसी ऐसी विधवा देखी हैं जिनकी शादी को सिर्फ पाँच महीने होते हैं, छः महीने होते हैं, फिर ज़्यादा दो ढाई साल होते हैं, ठीक है। और वो भी कोई अपनी, और ऐसी भी लेडीज है जिनके इतनी कम एज में विधवा हो गई, उसके बाद उनके हस्बैंड चले गए, ससुराल वालों ने साथ नहीं दिया, ससुराल वाले परेशान करा, लेकिन वो किसी आद-, गैर आदमी के का सहारा नहीं ढूंढा उन्होंने, उन्होंने अपने पैरों पर खड़ी हुई और इस लायक बने कि लोग उन आदमी के नाम से पहचानते हैं। चल तू बाहर क्या देखेगा इधर उधर, मैं तो यूट्यूब पे तो सर्च करके देख सकता है ना, यूट्यूब पे सर्च कर लेना, दो एक ही बता देती हूँ, तू एक ही सर्च कर लेना, नेहा आशीष तिवारी, जिसकी बेटी सिर्फ दो साल की थी जब उसका हस्बैंड मर गया था। ससुराल वालों ने बहुत परेशान करा, लास्ट टाइम पर उसको अपने पति का फेस देखना भी नहीं मिला था कि उसके पति की डेड बॉडी भी नहीं मिली थी उसको लास्ट टाइम पे, ठीक है।
उसका आखिरी फेस भी नहीं देख पाई थी वो, लेकिन आज वो लेडी लोगों की एक बार सर्च करना नेहा आशीष तिवारी, आज वो लड़की, आज उस लेडीज़ ने जब ससुराल वालों ने साथ नहीं दिया ना तो उसने अपनी एक ऐसी पहचान बना ली है कि लोग उसको अपनी आयरन लेडी मानते हैं, ठीक है? किसी के साथ शादी नहीं की दोबारा उसका, जबकि उसकी तो बहुत कम एज थी, वो शादी कर सकती थी, पर उसने शादी नहीं की। उसने सिर्फ़ एक कोई पति माना था और उसको ही पति मानेगी, सिर्फ़ उसकी बेटी को, बेटी ही उसका सहारा है। सेकंड बात, जो तू बार बार बोलता रहता है बार बार बोलता रहता है तो मुझे एक बात बता। तू भागीरथी को शादी करके अपने ससुराल, इसके ससुराल क्यों नहीं ले गया? चल, शादी करना बुरी बात नहीं है, शादी करना गलत बात नहीं है। तूने शादी कर ली, भागीरथी का सहारा बना तू। सबसे पहले तो मुझे ये बता, जब भागीरथी को वहाँ अट्ठारह साल से रह रही है ना भागीरथी वहाँ, शादी को अट्ठारह साल हो गए, उसने खुद कहा है तो उस जब अट्ठारह साल से उसके ऊपर आफत नहीं आई थी, ये दो साल से ही क्यों आने लग गई थी? अगर अट्ठारह साल से उसके ऊपर इतना उसको उत्पीड़न किया जा रहा था, उसके ऊपर उसको ससुराल वाले मार रहे थे, पीट रहे थे, फिर वो एक बार भी कंप्लेन लिखवाने के लिए पुलिस स्टेशन क्यों नहीं गई अट्ठारह साल में? क्यों पति के मरने के बाद ही उसने ये सब कुछ वीडियो बनाई, ये सब कुछ करा, ये हुआ, वो हुआ, ये सब कुछ शादी के बाद ही क्यों हुआ? जो मौली के फादर है उनकी डेथ के बाद ही क्यों हुआ ये सब कुछ? उससे पहले क्यों नहीं हुआ कुछ भी? कानून है ना हमारे देश में, महिलाओं की हेल्प करता है। जब उसके ऊपर इतने अत्याचार हो रहे थे, लोग उसको मार रहे थे, पीट रहे थे, फिर वो पुलिस स्टेशन क्यों नहीं गई? क्यों उन्होंने अपने, उसने अपने ससुराल के खिलाफ कोई भी केस नहीं दर्ज करा? उत्पीड़न का कर सकती थी ना? नहीं करा। चल, तू उसका सहारा बना। तू उसका सहारा बन गया। मुझे एक बात बता, मौली के ससुराल के, भागीरथी के ससुराल वालों ने उसको बहुत परेशान किया, बहुत मारा पीटा। फिर उस, वो अपने मायके क्यों नहीं गई? जब लड़की को ससुराल ने परेशान किया जाता तो मायके जाती है ना? मायके वाले सपोर्ट करते हैं ना अपनी बेटी को? मायके वालों ने क्यों नहीं सपोर्ट करा? मायके क्यों नहीं गई वो?
जूते पे तू ही पहन।
कभी मायके वाले क्यों नहीं आए?
एक जूता पहन ले तो जूते नहीं आए।
ससुराल वाले भी गलत, मायके वाले भी गलत, बेटी भी गलत, सब कुछ गलत। सही कौन? बिष्ट। और जब बिष्ट तू इतना सही है तो तू क्यों नहीं गया भागीरथी को लेकर अपने ससुराल, उसके ससुराल? तू तो अच्छा है ना तो तू भागीरथी को क्यों रेंट के कमरे पर रखता है? क्यों तू भागीरथी को अपने घर, अपने माँ बाप के पास, अपने गाँव, तेरा भी तो गाँव है तो तेरा घर भी होगा।
भाई जूते पहन ले जूते। मम्मा पहन ले। ना पता है। मामा देख
तेरा भी तो घर होगा ना तेरे गाँव में, जहाँ पर लोग तुझे बीड़ी पागल बोलते हैं। तेरा घर होगा वहाँ पर, तेरा माँ बाप होंगे, तेरे भाई बहन होंगे, उनसे, उनके पास क्यों नहीं ले गया भागीरथी को? क्यों तुम किराए के मकान पे रहते हो? और तेरी तेरी शादी नहीं हुई तो तेरी, तेरा बच्चा कहाँ से आया? और तेरा बच्चा आया तो उसकी डेथ कैसे हुई? देना ही सबके आंसर तू मुझे, ठीक है? और तो लखनऊ कैसे, क्यों रहता था?
और मोली के फादर की डेथ के बाद क्यों आया तू? बहुत पहले से लाइक करता है ना भागीरथी को? तू नहीं बोली ये बात भी कि बहुत पहले से लाइक करता हूँ भागीरथी को। भागीरथी के काम के पीछे ही तेरा, भागीरथी के हस्बैंड की डेथ के बाद ही क्यों आया तू? और तेरी बहन कहाँ है? तेरे घर वाले कहाँ हैं? क्यों नहीं गया तू अपने गाँव में भागीरथी को लेकर? तू चाहता है कि मोली हर जो है वो तेरे साथ ऐसे ऐसे तू और भागीरथी धक्के खाते फिर रहे हो, ऐसे ही धक्के खाते फिरे। और भागीरथी जब इतना प्यार करती है अपनी बेटियों से, वो सब कुछ क्यों लेके गई? क्यों अपनी बच्चियों के लिए कुछ छोड़ के नहीं गई? और हाँ, एक पासबुक थी जिसे भागीरथी दिखा रही थी कि छब्बीस हजार रुपये, छब्बीस हजार रुपये। कहाँ है भागीरथी वो पासबुक? किस कोने में छुपा के गई है? क्यों नहीं मिली मोली हर को वो पासबुक? कहाँ गई वो पासबुक जिसमें छब्बीस हजार रुपये थे, तू मोली हर के लिए छोड़ के गई थी? और एक बहुत सारी बातें हैं। एक बात ये थी ना कि डंडा मारा भागीरथी की जो चाची सास थी, उन्होंने डंडा मारा। जब तुझे पता था कि वो डंडा मारेंगी और तू कैमरा लेके खड़ी थी उसी टाइम पे, उससे पहले की वीडियो कहाँ गई? जिस टाइम पे वो डंडा मार रही थी उससे पहले की वीडियो कहाँ गई सारी? ये नुई तो कोई फा, फालतू में फेंक के डंडा नहीं मारेगा, कोई पागल तो है नहीं। डंडा किसी ने मारा है तो कोई बात होगी। और तूने सिर्फ वही क्लिप क्यों ऐड की जिसमें डंडा मार दिया? उससे पहले की सारी क्लिप कहाँ गई? और जब तेरे ऊपर इतना तेरे उत्पीड़न किया गया था तो उनकी कंप्लेन लिखवाने क्यों नहीं गई? अगर कंप्लेन लिखवाने गई तो उनको पुलिस ने उनके खिलाफ कोई, कोई भी कानूनी कार्रवाई क्यों नहीं की? जब पुलिस तेरे घर आई, जो लेडीज कांस्टेबल थी तेरे घर आई, जब मोली ने चिल्ला चिल्ला के रो रो के कहा कि माँ बिष्ट को छोड़ दे, हम तेरे साथ रहेंगे, हमें इस बिष्ट के साथ नहीं रहना, तू हमारे लिए है हम तेरे लिए है, वो रिकॉर्डिंग क्यों नहीं डाली भागीरथी? वो रिकॉर्डिंग डाल। जो तुम्हारे गांव के कहते हैं कि ये हमारे गांव की हैं, बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स हैं मेरे पास, ये हमारे गांव की है, इसके घर वाले भी इसे वो नहीं करते हैं, ये नहीं करते हैं। और वो वीडियो डाली थी अभी कुछ दिन पहले वीडियो डाली थी, तूने बताई, मैंने वो डिलीट कर दी जिसमें बिष्ट ने बोला था, वो वीडियो किसने डिलीट करवाई? और जो तू बोलती है कि जब मैं आ रही थी, जो लोग बोलते हैं कि मोली को कि जब ये आ रही थी भाग रही थी तो इसे रोका क्यों नहीं गया? जाने के लिए बोला किसने इसको? इसका घर है वहां, किसकी औकात है कि इसको वहां से निकाल दे?
पति के मरने के बाद सब कुछ पत्नी का होता है तो किसकी औकात है कि पत्नी को वहाँ से निकाल दे? लेकिन अगर कोई खुद ही जाना चाह रहा हो तो उसको कौन रोकेगा? कहीं इतनी सी सिकन दिखाई देती है इसके चेहरे पे कि तीन तीन बेटियों को छोड़ के आ रही है। चल मोली गलत, बाकी की दो बेटियाँ भी तो थी, वो क्यों नहीं आई? पूरे पूरे दिन बिष्ट से फ़ोन पे बात करना, बेटियों ने कहा कि हमें प्रॉब्लम होती है, हम परेशान होते हैं इस सब चीज़ से। तो कहती है, जा दादा दादी के पास जाके रह ले, वहीं वहीं पर रह। कितनी लेडीज़ है आप में से जो कहती हैं कि भागीरथी ठीक है, कितनी लेडीज़ है आप में से कि अगर भगवान ना करे कभी आपके साथ ऐसी अनहोनी हो जाए कि आपके हस्बैंड को कुछ हो जाए तो क्या आप अपने बच्चे को छोड़ देंगी किसी दूसरे मर्द के लिए और उसके साथ चली जाएँगी? तो आप, अगर आपके पास दो ऑप्शन है, एक वो जिससे आप दूसरा मर्द जिसे आप अपना सब कुछ मान रही हैं, और एक वो बच्चे जिन्होंने जिनको तुमने अपनी कोख से पैदा किया है, नौ महीने पेट में रखा है, किसको चुनोगी, बच्चों को या उस मर्द को? क्या एक पति जिसके साथ अट्ठारह साल जी लिए हों या दो साल भी जी लिए हों, जिसके साथ हमारे बच्चे हों, क्या उसके मरने के बाद औरत के मन में दूसरी शादी का ख्याल आता भी है? तो में से कितनी औरतों के खिलाफ मन में दूसरी शादी का ख्याल आएगा? क्या औरत का सिर्फ आदमी ही सहारा होता है? औरत इतनी कमज़ोर है कि आदमी का सहारा मिलेगा तो है, वरना कुछ नहीं है, अपने पैरों पर नहीं खड़ी हो सकती औरत। अगर भागीरथी इस यूट्यूब चैनल पर जो अब ये दिखा रही है, अगर ये सब कुछ ना दिखाकर अपनी आप बीती दिखाती कि मैं इतनी परेशान हूँ, मैं ये हूँ, मेरी तीन तीन बेटियाँ हैं, हस्बैंड की डेथ हो गई और मैं कैसे इनको संभाल रही हूँ, तो क्या लोग सपोर्ट ना करते? और आप लोग जो मोली के इसके कहने पर बोलते हो कि जब ये आ रही थी भागीरथी छत पे, वो जो मोली है वो छत पे नाच डांस कर रही थी जब भागीरथी अपनी आ रही थी गाड़ी में सामान रख के वहाँ से, कितने लोग जाकर देख कर आए थे कि मोली छत पर नाच रही थी? भागीरथी ने कहा कि मोली छत पर नाच रही थी तो मोली छत पर नाच रही थी। भागीरथी ने कौन सी वीडियो शूट करके लाई थी कि जब मोली छत पर नाच रही थी? क्या बोलते हो कि मोली फोन रखती है, वो बिगड़ी हुई है, ये है वो है। तुम लोग शादी से पहले फोन रखते थे सारे सारे, क्या तुम सब लोग बिगड़े हुए थे? तुम्हारे बच्चे भी फोन रखते होंगे, क्या वो सब बिगड़े हुए हैं? एक बच्ची की आवाज को दबाने के लिए क्या मोली वीडियो बना के नहीं डाल सकती? क्या मोली के जो और रिश्तेदार हैं, मोली की बुआ हैं, और भी बहुत सारे रिश्तेदार हैं, क्या वो ये सारे गांव वालों से पूछ पूछ कर ये सारे इसकी सारी वीडियो बनाकर वो व्यूज नहीं कमा सकते? पर इसके कोई मुंह लगना नहीं चाहता। बहुत सारे लोग हैं जो इसके खिलाफ वीडियो बनाकर व्यूज कमा सकते हैं, इसके परिवार के।
और जो यहाँ बैठे कह देते हैं कि ये है वो, चलो मैं तो दूर रहती हूँ, आप लोग जाओ ना उत्तराखंड, आप तो उत्तराखंड से ही हो ना, जाओ ना एक बार भागीरथी के गांव में और बिष्ट के गांव में, पूछो ना कि बिष्ट अपने गांव में क्यों नहीं रहता, भागीरथी को शादी करने के बाद अपने ससुराल में क्यों नहीं लाया, क्यों भागीरथी के जो बिष्ट के माँ बाप हैं उन्होंने क्यों बेदखल किया हुआ है बिष्ट को, क्यों भागीरथी को और बिष्ट को नहीं अपना रहे हैं वो, क्यों भागीरथी अपने ससुराल में नहीं रह रही है, भागीरथी का दूसरा ससुराल हो गया है ना, वहाँ क्यों नहीं रह रही भागीरथी, भागीरथी बिष्ट के माँ बाप भाई बहन कहाँ है, क्यों नहीं रखते, एक बार जाकर पूछ कर तो आओ ना वहाँ पर। चमोली से आप बहुत सारे लोग होंगे, जाकर पूछ कर आओ किसी एक से। ऊपर से बोलते हैं कि मौली को सिखा रहे हैं, कौन सिखाता है, कौन सिखाता है? आजकल के दस साल के बच्चे को भी इतना दिमाग होता है कि वो किसी के सिखाए में ना आए। मौली तो फिर भी ट्वेल्थ क्लास की बच्ची है, पढ़कर सुनाती है वो किताब में से, है ना। कितने लोगों ने जाकर देखा कि वो पढ़ के सुना रही है, एक प्रूफ दिखाओ कि वो पढ़ के सुना रही है, वो देख कर सुना रही है, एक प्रूफ लाकर दिखाओ। बस बोलना है, गलत को गलत और सही को सही साबित करना, गलत को सही और सही को गलत साबित करना है, है ना। उसके लिए चाहे कितने ही सर पाँव हाथ बांधने पड़े, चाहे उसके लिए हम रोज नई एक आईडी बनाए, हमें फर्क नहीं पड़ता। हमें तो बस भागीरथी को सपोर्ट करना है और मौली को गलत साबित करना है। और कहाँ गई माँ ये? आज इसकी बेटी को इतना बोला जा रहा है कि फ़ोन चलाती है, बिगड़ी हुई है, ये है वो है। क्या तुम्हारी बेटी को जब कोई ऐसा बोलेगा तुम्हारा खून नहीं खोलेगा? कहाँ गई वो माँ? क्यों नहीं अपनी बेटी के सपोर्ट में आ रही? जब मौली ने ये कहा कि मम्मी मत जाओ, आप यहीं रहो, हम आपके साथ रहेंगे, कब जब क्यों नहीं, जब क्यों नहीं रुकी वहां पर? कभी बोलती है कि मेरा तो बहुत पहले से ही साथ है बिष्ट का, कभी तो बोलता है बिष्ट, कभी बोलती है बिष्ट ने मेरे भाई की तरह, माँ की तरह, बाप की तरह और एक दोस्त की तरह हेल्प की। आज वो भाई बहन माँ दोस्त पति बन गया। पति बनने में दिक्कत नहीं है, पति रहे तो साथ में रहे, लेकिन तुझे एक बार बता दूं बिष्ट, इस लैंग्वेज को ना सुधार ले। आज तक तो ये कोई सब सबको एक सांचे में लेकर ना चल, ठीक है, नहीं तो तेरा वो हाल होगा ना, तू याद रखेगा जिंदगी भर। लिमिट में रह के बोल, मजे ले रहा है जिंदगी के, ले मजे, रह साथ में, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ये सब कुछ लोगों को जो तू उल्टे सीधे कमेंट करता है ना, ये सुधार ले अपने आप के। और मैं तुझे लास्ट बार बोल रही हूँ, मुझे आज के बाद मौका मत देना कि मैं तेरे ऊपर वीडियो बनाऊं, वरना तेरे सारे खुले चिट्ठे ना वहीं आकर लोगों की जुबान से खुलवा दूंगी। तेरे माँ बाप से पूछवा दूंगी कि क्यों नहीं रखते तुझे वो अपने साथ, तेरी बहन भाई से पूछवा दूंगी, तेरे गांव वाले से पूछवाऊंगी कि क्यों बेदखल किया हुआ उन्होंने, क्यों तूने अपनी जमीन घर सब क्यों बेच दिया। अगर तू इतना ही, तुम दोनों इतने दूध के धुले होते तो आज तुम्हारे दोनों के घर वाले ना तुम दोनों के साथ खड़े होते। बेशक ससुराल वालों ने साथ छोड़ दिया, पर मायके वाले साथ ना छोड़ते अपनी बेटी का, ठीक है। तुम्हारे खिलाफ एक एक प्रूफ है मेरे पास, अगर मैं चाहूँ तो सारे लगा सकती हूँ यहाँ, लेकिन चुप हूँ तो उस मौली की वजह से, ठीक है।
और फिर से बोल रही हूँ, एक बार मुझे मौका मत देना कि मैं वीडियो बनाऊँ तेरे ऊपर आज के बाद। दूध के धुले हो तो तुम बिष्ट के घर वाले भी सपोर्ट नहीं ये देखो कितने दूध के धुले हैं दोनों, इनके जो घर वाले हैं वो इन्हें सपोर्ट नहीं करते। तो ये कितने दूध के धुले हुए हैं, भागीरथी के घर वाले उसे सपोर्ट नहीं करते, बिष्ट के घर वाले उसे सपोर्ट नहीं करते, कहाँ गए इन दोनों के घर वाले? क्यों बिष्ट अपने ससुराल लेके नहीं, अपने घर लेके नहीं गया, भागीरथी के अपने ससुराल लेके क्यों नहीं गया उसे? और कौन निकाल सकता है भागीरथी को उसके घर से? अगर और कहते हैं कि औरत लोगों ने जीना हराम कर दिया था, गाँव वालों ने ये कहते थे, अरे अगर औरत सही हो ना तो उसको ऊपर किसी की हिम्मत नहीं है कि उंगली उठा दे, लेकिन अगर औरत में खुद कमियाँ हैं ना तो उसके ऊपर तो उंगलियाँ उठती ही हैं। तू अकेली औरत नहीं है जो विधवा हुई है, तेरा पति मरा है। दुनिया में बहुत सारी औरत है जिनके पति मरे हैं, जो उनसे विधवा हुई हैं और जो रह रही हैं, ससुराल में ही रह रही हैं और अपने बच्चों को पाल रही हैं, उनके ऊपर कोई उंगली क्यों नहीं उठाता? जब तूने काम ही ऐसे किए हैं कि तेरे ऊपर उंगली उठाई जाए तो उंगली तो तेरे ऊपर उठेंगी ही। और किसी को अभी भी शक है ना तो जाकर वहां के पुलिस स्टेशन में पूछ कर आओ, जो इनके गांव का लगता है कि वो ही बता देंगे आप लोगों की इनकी सच्चाई है क्या, इन दोनों की सच्चाई है क्या। अब क्या पुलिस वाले भी झूठ बोलेंगे? मोली ने उनको भी खरीद लिया, मोली इतनी पैसों वाली होगी कि मोली को, मोली सबको खरीद लेती खरीद लेती है। और जो ऊपर वाला है ना वो सब देख रहा है, जिस दिन उसकी लाठी पड़ेगी ना तो उसकी आवाज तो नहीं होगी पर दर्द इतना होगा ना कि जिंदगी भर याद रखोगे तुम लोग। और जो तुम शिक्षा देते हो ना कि ये करो वो करो, अरे तुमसे पूछ के करेगा कोई, तुम हो कौन? और एक आजकल बहुत उड़ रहा है, मैंने तो ब्लॉक कर दिया तू, लेकिन तेरा मैं जो तू पता क्या करता है ये, आ, क्या है नाम है इसका, यूके यूके ट्वेल्व ऐसे कुछ करके है, जो निंजा के पास भी जाती है और यहाँ भी आती है। पता है निंजा क्या बोलती है, मुझे पास आके क्या बोलता है ये, इसकी भी आईडी बनी है सी डी म्यूजिक ऐसे कुछ करके चैनल है इसका। क्या बोलती है वैसे कि निंजा की ना अच्छी क्लास लगाओ, तुम ऐसी ही क्लास लगाओ, बढ़िया मजे आते हैं। और तुम्हारे चैनल में बोलती है कि परी को, परी ने तुम्हें ये कहा वो कहा। ये लोग पता कैसे दोगले हो गए हैं कि यहाँ कर तो कहते हैं कि उसने परी आपके खिलाफ उसने ऐसे बोला आप ऐसे करो, मेरे पास आके आपके पास आके बोलते हैं कि उसने परी ने आपके खिलाफ ऐसा करा तो आप ऐसा करो। ये सिर्फ मजे लेते हैं और कुछ नहीं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ आपस में लड़ाई करवाना चाहते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करते। इनकी यहाँ दाल तो गलती नहीं है, मैं तो इनके मुंह लगाती नहीं हूँ इनको बिल्कुल भी। तो जाके फिर वहाँ झक मारते हैं कि अच्छा वो ये नहीं सुननी, चलो वहाँ जाके लड़ाई करवाते हैं इनकी आपस में, और तुम लोगों को इनकी बातों में आ जाते हो। ये गिने चुने चार पांच लोग हैं, इससे ज़्यादा कोई लोग नहीं है जो इसको भागीरथी को सपोर्ट कर रहे हैं। और जो सपोर्ट कर रहे हैं ना ये खुद इसी कैटेगरी के गिरे हुए लोग हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि इन, इनकी यहाँ तो गाल दाल गल नहीं सकती मेरे पास, पता है कि मुंह की खा के जाएंगे।
पर जो सीधे साधे लोग हैं वो इनकी बातों में आ ज़रूर जाते हैं। और फिर इस वीडियो को एंड करते हुए लास्ट बार बोल रही हूँ तो ये बिस्ट, मुझे मौका मत देना कि मैं आज के बाद तेरे ऊपर वीडियो बनाऊं। और नेक्स्ट मंथ में आ रही हूँ भागीरथी के ही ससुराल में, ठीक है, उसी ही गाँव में शादी है, जरूर आ रही हूँ। और एक एक बंदे से जब पूछवाऊंगी कि कौन सही है कौन गलत है। गांव के तो गलत नहीं बोलेंगे ना, भागीरथी के जो मायके वाले हैं वो तो गलत नहीं बोलेंगे ना अपनी बेटी को, बिष्ट के जो घर वाले हैं वो अपने बेटे को तो गलत नहीं बोलेंगे। लेकिन जब तुम उन्हीं के मुंह से सुनोगे ना इन लोगों की सच्चाई, जब आप लोगों की आंख खुलेगी कि कौन सही है और कौन गलत है, किसने क्या किया है और किसने क्या नहीं किया है। उससे पहले मुझे मौका मत देना कि मैं वीडियो बनाऊं तेरे ऊपर और तेरे सारे खुले चिट्ठे खोलूं यहाँ।